हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY WITH MATH पर। फ्रेंड्स, आज है चार मार्च और आज चार मार्च की एक लेटेस्ट और बड़ी अपडेट है। जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता था कि एनटीपीसी का सीबीटी टू का कि सीबीटी वन का क्या रिवाइज रिजल्ट आएगा या फिर नहीं आएगा, इसके लिए हाई पावर कमेटी की जो है ए, आपकी एक मीटिंग बुलाई गई थी जो कि आज चार मार्च है। अब वो मीटिंग बैठ चुकी है और यहाँ पर देख सकते हैं आपको बताया गया कि जो कमेटी है वो अपनी जो रिपोर्ट है वो भी आपको रेलवे भर्ती बोर्ड को सौंप चुकी है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपकी जो ग्रुप डी के एग्जाम है उससे भी रिलेटेड बड़ी अपडेट आई है। तो क्या आपका जो ग्रुप डी के एग्जाम है वो मार्च में शुरू हो सकता है, और इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे कि आपका जो N T P C C B T two exam है वो कब से एग्जाम जो है तो स्टार्ट किया जाएगा। तो फाइनली फ्रेंड्स आपके लिए इन सभी चीज़ों से रिलेटेड बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया जाएगा, इसलिए फ्रेंड्स आप बिना स्किप के वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए फ्रेंड्स, क्योंकि आपको रेलवे एग्जाम से जुड़ी पल पल की अपडेट आपके यहाँ पर मिल जाएगी। फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप ग्रुप d exam की तैयारी करें या फिर एनटीपीसी की, आपको एग्जाम क्रैक करने के लिए आपके लिए सबसे अच्छा मौका होता है टेस्ट सीरीज लगाना। तो आपके लिए टेस्ट बुक के द्वारा इस समय जो है तो आपको अट्ठारह महीने का एक्स्ट्रा जो है छः महीने का एक्स्ट्रा पास दिया जा रहा है। आपको कोड यूज करना है एम ए टी एच और ये आपको मात्र तीन सौ साठ रुपये में आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। फ्रेंड्स लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप इसे विजिट जरूर करें। आप कोड यूज करें एम ए टी एच। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आपके सामने जो नोटिस है वो ओपन होकर आ चुका है। अभ्यर्थियों ने की थी एनटीपीसी परीक्षा के बीस गुना अधिक देने की मांग, बीस गुना कैंडिडेट जैसा कि आपको सीबीटी टू एग्जाम के लिए बोला गया था। रेलवे भर्ती कमेटी ने रिपोर्ट सौंपी, मिल सकती है राहत। अब ये क्या राहत मिलेगी ये आपके लिए देख सकते हैं। ये जो है तो पटना से जो है तो न्यूज़पेपर जो छपता है वहाँ से दिया गया है। रेलवे मंत्रालय की ओर से बनाई गई जांच सदस्य उच्च स्तरीय कमेटी ने एनटीपीसी स्नातक स्तरीय रिजल्ट व ग्रुप डी परीक्षा को लेकर अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। उम्मीद की जा रही है कि कमेटी अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला लेगी, इसका निर्णय जल्द ही किया जाएगा। फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर आपके लिए बड़ी बात बोली गई है। ऐसा माना जा रहा है जो आपके लिए कमेटी बनाई जाएगी वो आपके अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला लेगी। एक इसका मतलब ये हुआ आपको जो है तो बीस गुना जो है यूनिक कैंडिडेट को आपको शामिल किया जाएगा। इधर रेलवे एनटीपीसी स्नातक स्तरीय परीक्षा रिजल्ट में सुधार को बढ़ाने के लिए रेलवे भर्ती ग्रुप डी परीक्षा को एक बार एक बार लिए जाने की मांग को लेकर दे, देशव्यापी आंदोलन शुरू हुआ था। यहाँ पर जो आपका ग्रुप डी के एग्जाम में सीबीटी टू लागू किया गया था उसके रिकॉर्डिंग बताया गया है। वहीं शिक्षकों पर दर्ज की प्राथमिक भी समाप्त नहीं हुई है।
और जो आपको पता है टीचर्सों पर जो है एफ आई आर भी लागू कर दिया गया था। इसके अलावा है कि वापस लेने की बात कही गई थी। छात्रों ने आंदोलन के बाद रेलवे मंत्रालय को 26 जनवरी को पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी बनाई गई। इस कमेटी ने देश भर में सभी आरआरबियों में जाकर समस्याओं को चुना था। रेलवे की ओर से अभ्यर्थियों को ऑफलाइन, ऑनलाइन ये सब बाकी चीज़ें आपके लिए अपडेट दी गई। कहने का मतलब फ्रेंड्स आपकी जो है आज चार मार्च को जो है तो आपकी कमेटी का बैठक किया जा रहा है। तो ऐसा माना जा सकता है कि लगभग पंद्रह मार्च तक जो है तो आपके एनटीपीसी एग्जाम के रिगार्डिंग जो है तो अपडेट जारी कर दी जाएगी कि आपका जो एग्जाम है वो कब से कराया जाएगा। यदि ये कराया जाता है तो आप मान सकते हैं कि लास्ट मार्च तक जो है आपको लास्ट मार्च तक आपके ग्रुप d exam से रिलेटेड कोई ना कोई अपडेट मिल जाएगा, क्योंकि आपका जो एग्जाम एनटीपीसी का सीबीटी टू एग्जाम है वो केवल दो से तीन दिन ही होगा और दो से तीन दिन में आपका कंडक्ट एग्जाम करवा लिया जाएगा। उसके जस्ट बाद आपका group d exam कराया जाएगा। तो फ्रेंड्स ऐसा माना जा सकता है कि आपकी यदि group d exam की बात करो तो मेरे अकॉर्डिंग लगभग पंद्रह अप्रैल के पहले पहले आपका ग्रुप डी का एग्जाम स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि group d exam के लिए पूरी तैयारी जो है तो वो गवर्नमेंट के द्वारा कर ली गई है। सिर्फ और सिर्फ उन्हें एग्जाम की डेट की देने की बात है। तो फ्रेंड्स आपके लिए जो अपडेट थी मैं आपको प्रोवाइड करा दिया हूँ। यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई डाउट है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट अपडेट के साथ STUDY WITH MATH पर।